अध्याय ग्यारग को आज खतम कर देंगे अध्याय ग्यारग त्रीवी में जायमती यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ज्यादा इजी है क्योंकि यह अगर आप सदीस अध्याय दस में हम लोग सदीस बीच गड़ित पर चुके हैं अगर वह आप लोग समझ गया हो तो वाला अध्याय इस अध्याय को समझने में आपको हेल्प करेगा तो इसमें आप लोग को यह मान के चर रहा हूं कि इसमें जो डैरिवेशन वाला पार्ट है ना जब मै मैं बात करूं तो एक कोश्चन आएगा एक कोश्चन आएगा और वो जो कोश्चन रहेगा एक कोश्चन वो रहेगा दो मांक्स का रहेगा दो नंबर के कोश्चन आएगा और एक कोश्चन आएगा वह सिदा छे मांक्स देके जाएगा छे मांक्स देके जाएगा छे नंब नमबर इसंते पूरा पूरा लेना है और इसमें जो कुष्ट की संख्या है है वो कोस्ट की संख्या है 2 मतलब 2 questions आएगा और वह 8 number देखे जाने वाला है तो अगर उस लिहाज से मैं बात करूं है दो question बस और 8 number यह हम लोगो चाहिए ही चाहिए चाहिए ही चाहिए तो मैं जो जो करा रहा हूं आप लोगो variety of questions कराऊंगा जिसमें maximum topic में आप लोग का cover करा दूँगा उस formula को आप लोग याद करना क्योंकि यह जो अध्याय है पुरा formula based ऐसा कुछ एकदम अगर आप derivation नहीं भी करें होगे ना तो भी चल जाएगा लेकिन मैं बता दूए जो formula है सब derive होके आता है ठीक है तो derivation के तो आप लोग practice करना ऐसा नहीं कि अध्याय 11 में पूरा अध्याय 10 कंसेप्ट लगा रहे हो देखो यदि एक रेखा कि दीक अनुपात यह है तो उसके दिक को ज्याएं ग्याद केजिए बोला है तो ध्यान से देखो दिक अनुपात हम लोग को दिया है दिक अनुपात दिय सर दिक अनुपात सर दिया हुआ तो दिख रहे है क्या दिया हुआ है टू कॉमा माइनस वन कॉमा माइनस टू इसको आप लोग पहले वाले को मानो ए यह क्या है दो दिया हुए यहां पर सेकेंड वाला भी माइनस वन दिया है और यह जो सी है माइनस टू आप लोग को क्या स्क्वेर प्लस बी स्क्वेर प्लस सी स्क्वेर कॉमा कॉमा क्योंकि यहां पर तीन विंदू है तो यह होगा बी इस बी के लिए करेंगे इस बी के लिए करेंगे यहां पर भी सेम रहेगा बी अपॉन A square plus B square plus C square मतलब यांच बटा हर होता है हर वाला देखो पूरी quantity से में और लास्ट में क्या आएगा ये C के लिए C बटे A square A square plus B square plus C square जहां से बस देखना तो इसमें बस value put कर दो बस value put कर दो A की value क्या है 2 यहां पर आप direct करेंगे हम लोग 2 का square क्या होगा 4 plus B square minus 1 का square 1 plus minus 2 का square होता है 4 minus 2 का square होता है 4 बराबर B क्या है minus 1 और इसको तो यह तो यह होगा यह लिग देता हूँ मैं यहां पर 4 plus 1 plus 4 सर बहतरी यहां पर C क्या है C है सर minus 2 और यहां पर यह तो सेम ही है 4 plus 1 plus 4 जिसके आगे और solve करते हैं, इसको जोडते हैं, तो क्या जाएगा, यह direct मेरा answer होगा, और direct मेरा answer होगा, क्या हुआ, दो बटे देखो क्या होगा, 4, 4, 8, 9, root 9 होता है 3, क्या आप लोगों पता है क्या, बहुत बड़ा suspense खोल दिया, root 9, 3 होता है, तो दो बटा 3 हो जाएगा, और यह minus 2 बटा 3 हो जाएगा, यह मेरा उत्तर हो गया, दो नमबर एक लिए आएगा, अब जहान से देखना, यहाँ पर क्या पूछ रहे हैं, दिक कोसाइन ग्याद करो, दिक कोज्या, दिक कोसाइन एकी है, यदि रेखा x, y, z, अक्ष के साथ क्रमसा, यहाँ पर देखो कोन बना रही है, 90, 135 और 45 का कोन बनाती है, तो इसकी दिक कोसाइन ग्याद करो, दिक कोज्या, दिक कोसाइन एकी है, पर यहाँ पर अगर ध्यान से देखोगे, तो आप लो यहाँ पर एक कोण को माल लो alpha माल लो एक को beta माल लेंगे और एक को gamma माल लेंगे तो यह जो alpha है alpha माल लो 90 डिया है 90 डिगरी बीटा जो दिया है बीटा 135 डिग्री, 135 डिग्री और गामा 45 डिग्री दिया है तो आप लोग को अगर इसका दिक कोसाइन अगर मैं पूछू तो सिंपल हो जाएगा ये कॉस अल्फा, कॉस बीटा, कॉस गामा तो वेल्लू पूट कर दो अल्फा की वेल्लू है 90 तो ये कॉस 90 डिग्री, बीटा की वेल्लू है कॉस 135 डिग्री और गामा की वेल्लू है कॉस 45 डिग्री 45 डिग्री, 45 अच्छे से बना लेते हैं, कॉस 45 डिग्री, लियर है तो कॉस 90 डिग्री क्या होता है, 0 होता है और कॉस्ट 135 अब कॉस्ट 135 की वैल्यू तो नहीं मालूं तो इसको तोड़ तो सकते हैं हम लोग कॉस्ट 90 प्लस 45 डिग्री लिख सकता हूं क्या मैं हां लिख सकते हैं इसको कॉस्ट 45 क्या होता है एक बटे रूट 2 यह आप लोगो टेबल प्रतिलोम त्रिकोंड मिती फलन में आप लोगों को पूरा बता दिया हूं ठीक है तो यह 0 अब यह मैं आप लोगो को बताया हूं अगर 90 और 270 होते तो चेंज होता है तो स कॉस्ट 90 है तो चेंज हो जाएगा तो स कॉस्ट 19 प्लस धिटा क्या होता है साइन ठीटा और ठीटा की वैलू है 45, अब ये 90 प्लस थी था दूसरे चतुर्थांस में, और दूसरे चतुर्थांस में, ये कॉस माइनस होता है, तो ये माइनस कर दिया, ये वैसी हो जाएगा, 1 by root 2, 1 by root 2, तो फिरा आंसर फाइनली आंसर आ गया, ये 0 का 0, ये माइनस का माइनस, और साइन 45 कितना होता है, साइन 45 डिगरी क्या होता है, 0 एक बटा दो, एक बटा रूट दो होता है, एक बटा रूट दो, और ये है, ये माइनस में, और ये प्लस में, एक बटा रूट दो, ये, तो ये आंसर हो गया, ये आंसर हो गया, तो ध्यान से देखना, जब आपको अगर पूझ दिया है और आप लोग को A, B, C मालूम है तो इस मैथर्ड में जाना अगर कोण दे दिया है दिक को साइन ये दिक को जिया दोनों एक पूछा तो इस काटेगरी से जाना देखो यहाँ पर अभी क्या लिखा है दिक को साइन मैं एक कोश्चन और लिया जिसमें द कोश्चन है तो हम लोग कैसे करे थे सबसे पहले अलफा बीता गामा अल्फा बीता गामा का बंदोबस कर सकते हो कि आप लोग हाँ सर यह नाइनटी तो दिया हुआ है 90 और 60 90 60 90 60 30 डिगरी तो ठीक है न तो सरक नाइनटी हो गया यह सरकॉस नाइनटी और यह कॉस 60 Causes 60 और यह हो गया Causes 30 तो यहां पर जोभी आएगा वैल्यू वह आप लोग कमेंट करके बताओं यहां पर कुछ में आएगा यही होगा मेरा आंसर यही होगा मेरा आंसर लेकर यहां रोगया था इसी यह अंसर आप लोग करोगा मैं आपसे एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आप लोग ना कि आप लोग इसका अंसर कमेंट करके बताओ तो कुश्चन नमबर 3 हो गया आप कुश्चन नमबर 4 देखो कुश्चन नमबर 4 ध्यान से देखने दर्फसाहिए कि बिंदू 1-12 और 3-4-2 से होकर जाने वाली रेखा ठीक है यह एक पाठ हो गया से रेखा बिंदू इतना और इतना से होकर जाने वाली रेखा के लंबवत मतलब हम लोग को बताना है कि जो एक रेखा है वह इस बिंदू से होकर जाती है और यह जो बिंदू है यह दोनों लंबवत से होकर जाने वाली की रेखा लंबवत है तो ध्यान से देखना आप लो जब कभी भी इस टाइप का कोश्चन आए और लंबवत का केस पूछा रेखा के जीरो आ जाता है अगर मैं इन दोनों का मल्टिप्लाई करके जोड़ दू सम अगर जीरो आ गया emoji है तो इससा से कुछ लाएंगे तो धयान सा देखना अब यह वाले पार मैं लिखा बिंदू आप लोग भी लिखेंगे पूरा बिन्दू, बिन्दू क्या है? एक बोलो मेरे साथ माइनस एक कॉमा दो और और पूरा लिखना है न? तीन चार तीन कॉमा चार कॉमा माइनस दो से होकर जाने वाली रेखा रेखा का दिक अनुपात लिख रहे हैं हम लोग दिक अनुपात दिक अनुपात दिक अनुपात देखो कैसे लिखते हैं ज्यान से देखना हना अभी इसी दोनों को बस टार्गेट करो तो आप लोग क्या करोगे आप लोग क्या करना ज्यान से देखना तो ज्यान से देखना क क्या कर रहा हूं मैं आप लोगों बता रहा हूं मैं कर रहा हूं इतना माइनस इतना तीन माइनस एक यहां पर मैं लिखा तीन माइनस एक मैं दी का नुकार लिखा रहा हूं फिर चार माइनस माइनस एक क्या लिख रहा हूं ठीक तो इसको solve करूंगा तो क्या आएगा तीन में से एक गया दो यहां पर ध्यान से देखो तो माइनस माइनस प्लस हो गया तो चार धन एक क्या हो गया पांच और यहां पर ध्यान से देखो तो लिखो बिंदू ओं अराम से ना कोई हड़ बड़ी नहीं अभी तो एक्जाम के लिए बहुत ज्यादा टाइम हाना बिंदू लेकिन खेलने मत लग जाना ना 03,2 ओके और और यहां पर क्या है 35356 हाना 356 से होकर जाने वाली से होकर जाने वाली रे रेखा का जाने वाली रे रेखा का दिक अनुपात चलो अब बताओ क्या होगा दिक अनुपात मैं बोला आप बता हो तो सर क्या होगाना मैं बता ह entrepreneur तो सबसे 3-0, उसके बाद 5-3 करिए, 5-3, उसके बाद 6-2 करिए, ओके सर, 6-2, यह दो, अब फिर आप पेंच चेंज करिए, ठीक है, अब 3 में से 0 गया, 3 में से 0 गया 3, 5 में 3 गया 2, 6 में 2 गया 4, तो इसको हम लोग क्या मान लिए, इसको हम लोग मान लिए, A2, B2, C2 यह में माना, ठीक है, तो आपके पास A1 की value, B1 की value, C1 की value आ गई, A2 की value, B2 की value और यह C2 की value आ गई, अब इसमें रख देते हैं, इसको समीकरण 1, इसको समीकरण 1, समी करण एक पूरा लिखेंगे भई छे नमबर के लिए हो सकता आ जाई छे नमबर के लिए आ सकता है ठीक है तो हम लोग लिखेंगे A1 A1 A2 B1 B2 C1 और C2 का मान समी करण समी करण एक में समी करण एक में रखने पर समी करण एक में रखने पर चलो समी करण एक में रख रहा हूँ समी करण एक में रख रहा हूँ अब नीचे मेरे पास जगा नहीं है मैं यहाँ पे लिखे हूँ लेकिन आप एक के नीचे एक लिखना तो क्या हो जाएगा A1 इंटू A2 A1 क्या है 2 2 इन्टू A2 क्या है 3 2 इन्टू 3 प्लस 2 इन्टू 3 5 इन्टू 2 5 इन्टू 2 ध्यान से देखना 5 इन्टू 2 5 इन्टू 2 कोई calculation तो mistake नहीं है ध्यान से हम लोग देखते रहेंगे ठीक है यहाँ पर क्या है minus 4 minus 4 C1 C2 क्या है C2 है 4 4 is equal to 0 आना चाहिए तो ध्यान से देखो 3 दूनी 6 प्लस 5 दूनी 10 4 चोग 16 minus है तो यह minus 0 आएगा तभी लंब हुआ थे 10 और 6 16 minus 16 बराबर 0 आ गया देखो 16 और 16 कड़ गया तो 0 बराबर 0 तो हमको इसका sum is equal to 0 लाना था और 0 आ गया हमारा इसको solve करे तो 0 बराबर 0 आ गया तो मैं लिख सकता हूँ अतह बिंदू इतना और इतना से होकर जाने वाली रेखा बिंदू इतना और इतना से होकर जाने वाली रेखा के लंबवत है या sort मैं ऐसे लिख सकता हूँ अतह रेखा लंबवत है अब उत्तर में लिखेंगे हम लोग उत्तर में लिखेंगे देखो 6 नमबर क्लिए करके लिखना पड़ेगा क्यूं देखो अब तक का जो कुश्चन था ना अब जैसे अगर हम बात करूं टिग्नोमेटरी की बात करूं तो उसमें हम लोग को बस सॉल करते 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 जान कर嘛 लेकिन जब यह जो अध्याय मैं इसमें आप लोग फागी कि जर्वत पड़िए तो हम लोग सकते हैं अत्य धारी और भुगल अठाल यह है पूरा ऐसे लिखाना है ऐसे लिखकर दिखाना रहा के लूटकर इस वीडियो को सिए ध्यायद करऊंद तो इसलहिए इस वीडियो का नहीं में इस विडियो जाशत कुछ नियुक्तों कि तो हम लोगों क्या पूछ है रेखा दे दिया है इतना और इतना कि बीच का खोन कुन ग्याद करो, यहां से देखना कुन ग्याद करवाया है, देखो रेखा किस फॉर्म में, इसका कुन का सुत्र क्या होता है, क्या आप लोगको मालूमन, तो यह होता है, कॉस थीटा, कॉस थीटा, A1, A2, प्लस B1, B2, प्लस C1, C2, बटे, अंडरूड, A1 स्क्वेर, प्लस B1 स्क्वेर, प्लस C1 स्क्वेर, अंडरूड, अंडरूड, A2 स्क्वेर, प्लस B2 स्क्वेर, प्लस C2 स्क्वेर, और बाद में फिर थीटा की वैल्यू लिका लेंगे, इध तो यह सुत्र हुआ कोण का यह इसके इस प्रश्ण के लिए तो हम लोग को A1, A2, B1, B2, C1, C2 देखना पड़ेगा क्या है तो अगर मैं स्टैंडर्ड फॉर्म से अगर कंपेर करूं तो यह जो होता है यह यह A1 है यह B1 है और यह C1 होता है नीचे वाला यह A2 यह B2 और यह होता है C2 तो अब तो बहते ही नोगा यहाँ पर लिख के दिखाना है लिख के दिखाना है A1, A1 बराबर 2 B1 बराबर, B1 कहा है बराबर 2, 2, 2, C1 बराबर, C1 बराबर 1 यहाँ पर कॉमा कर दीजिए A2 बराबर हो गया 4, B2 बराबर हो गया 1 और C2 बराबर हो गया 8 ठीक है, value इसमें put कर दो तो क्या हो जाएगा बस ध्यान से देखना, answer तो आ गया, cos theta बस एक सुत्र को देखना था A1 इन्टू A2 मतलब 2 इन्टू 4, 2 इन्टू 4, plus B1 इन्टू B2, 2 इन्टू 1, 2 इन्टू 1, plus C1 इन्टू C2, 1 इन्टू 8, 1 इन्टू 8, यहाँ आगया अब क्या करना है, A1 square प्लस B1 square प्लस C1 square root में, तो आप लोग मेरे को बताते हैं, जाओ फटा फट, A1 square मतलब 4 प्लस B1 square मतलब 4, प्लस C1 square मतलब 1, ठीक है, एक का square एक होता है, अब A2 square 4 का square 16, प्लस 1 का square 1, प्लस 8 का square 64, clear है क्या, सब clear है, तो यह हो जाएगा, cos theta, 4 दुनी 8, प्लस 2 एक कम 2, प्लस 8 एक कम 8, 4, 4, 8 और एक 9, इन्टू, यह क्या आ रहे देखो, 64 और 6, 70, 70 और 10, 80, 80 और एक 81, यह, clear है, बहुत बहतरी ना रहे, 8, 8, 16, 17, 18, रूट 9 जो होता है, वो 3 होता है, रूट 81, 9 की value, 9 की value है, समझे है, यह आप लोग को आता है कि नहीं, हाँ, रूट 9 बराबर 3 होता है, 9 निया 81 होता है, 81 का 9 होता है, ठीक है, तो आप लोग यहाँ से काट सकते हो क्या, 9 एकम, 9 नौदुनी, 18, तो यह हो जाएगा, cos theta is equal to 2 बटा 3, हम लोग को क्या करना है, 2 बटा 3, हम लोग को क्या करना है, के बीच का कोन ग्यात करना है, मतलब theta, तो यह theta, तो यह हो जाएगा, cos inverse 2 by 3, cos inverse 2 by 2 by 3, तो यह इस question का answer हो गया, तो देखो, आपको 5 question कराया मैं पहले वीडियो में, एकदम छोटा ध्या है यह, तो आप लोग को ध्यान रखना है, जैसे मैं question पहला करवाया, question पहला करवाया, तो आप लोग देख लो, दिक अनुपात दिया हुआ है, दिक कोज्या कैसे लिकालते है, जब दिक अनुपात दिया हुआ है, जब आप लोग को degree में दिया हुआ है, कोन, कोन बनाती है बोला, तो दिक कोज्या कैसे लिकालना, दिक को साइन, दिक कोज्या सेम है, यह देखो फॉर्म अलग रहेगा अगर इस टाइप के फॉर्म में रहा तो अंच बटा हर होता है हर वाले को मैं A1 B1 C1 A2 B2 C2 मानूंगा यह मेरा फॉर्मूला है लास्ट में मैं ठीटा को लिखा लूँगा तो अवराल पांच कोश्चन कर आया और इस वीडियो को मैं खतम कर रहा हूं नेक्स वीडियो में कोश्चन नंबर 6 से चालू करूँगा और भी कंसेप्ट देखेंगे जो कि जरूरी है देखो दो नंबर तो पालो है